चुनाव से पहले रूठे किसानों को रिझाने पर Modi Sarkar का ध्यान। 9 अगस्त को 19,000 करोड़ रुपए खातों में डालने का प्लान। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि की अगली किस्त अगस्त महीने में जारी हो सकती है। केंद्र सरकार इसके लिए तैयारियों में जुटी हुई है। इसके तहत 19,000 करोड़ रुपए जारी किए जाएंगे। जहां 3 नए कृषि कानूनों के खिलाफ किसान दिल्ली की सीमाओं पर आंदोलन कर रहे हैं, वहीं सरकार किसानों को रिझाने की तैयारी में जुट गई है। Modi Sarkar अगस्त में 19,000 करोड़ रुपए किसानों को सीधे खाते में देने जा रही है। अगले साल यूपी समेत 5 राज्यों में विधानसभा चुनाव होने हैं, जिसमें यूपी, उत्तराखंड और पंजाब के किसान नए कृषि कानूनों के खिलाफ लामबंद हो आंदोलन कर रहे हैं। यहाँ के किसान सरकार से नाराज बताए जा रहे हैं। केंद्र अब इस नाराजगी को दूर करने में जुट गया है ताकि चुनाव में इसके नुकसान से बचा जा सके। सरकार पीएम किसान सम्मान निधि की अगली किस्त 19,000 करोड़ रुपए अगस्त महीने में ही जारी करने की तैयारी कर रही है। कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर के नेतृत्व में कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय 9 अगस्त को एक बार में सभी लाभार्थियों की को जो है राशि हस्तांतरित यानी कि ट्रांसफर करने की योजना बना रहा है। पिछली किस्त 14 मई को अप्रैल जुलाई की अवधि के लिए दी गई थी। योजना के तहत 9.5 करोड़ लाभार्थियों को पैसा भेजा जाना है। इससे पहले सरकार उन किसानों के लिए जागरूकता और पंजीकरण शिविर अभियान चला रही थी, जिनका नाम इस योजना में शामिल नहीं हो पाया था। इसके साथ ही ऑनलाइन आवेदन के लिए भी लोगों को जागरूक किया जा रहा है। केंद्र सरकार किसान सम्मान निधि योजना के तहत किसानों को 6,000 रुपया सालाना देती है। ये पैसे 3 किस्तों में 2-2 हजार रुपए हर 4 महीने के अंतराल पर किसानों के खाते में भेजी जाती है। इस योजना के तहत अब तक किसानों को 8 किस्तें मिल चुकी है और 9वीं किस्त भी जल्द ही आने वाली है। बता दें कि किसान 3 नए कृषि कानूनों के खिलाफ पिछले 8 महीनों से आंदोलन कर रहा है। किसानों की मांग है कि तीनों कानूनों को रद्द किया जाए, जबकि सरकार संशोधन के लिए ही बात कर रही है।